वेलकम गाइज जीके एंसीकूज एंके चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागते सब्सक्राइब कीजें जीके एंसीकूज एंके चैनल को रुपा ये रोजान मल्टीबल चोइस कुछन जो आपके इंट्रास एक्जाम कंपटिसें एक्जाम के लिए बहुत ज़्याद रहेगा और हिंदी मीडियम वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा ठीक है बस आपको तो कंटिनुव वीडियो देखना है ताकि आपके तियारी अच्छी हो सके ठीक है तो देखिए आपके डिमांड के कोडिंग मेंने काम किया है बस आपका लाइक सब्सक्राइब और से पर देना बस चाहिए तो चलते होरा आपके क्योंकि इंट्रास एजाम भी बहुत नजदीक आने वाले कमट्सिन एक जितने निकालेंगा ना अपना फाइदा है ठीक है तो यह मल्टिपल चोश्च कुशन है देख सकते हो आप ठीक है एंसे क्योंकि आपके इंट्रास एजा विद्ध यानिकि गुणसूतर समधित होते हैं कितना सिंपल कि उसने क्रोमोसॉम आर रिलेटेड विद्ध किसे समधित होते हैं रेस्पाइरिशन से रेप्रोडक्शन प्रजनन से ट्रांसमिसन और हैरेडेटी चरक्टर यानिकि अनुवांसी गुणों के अस्तांतर या फ प्रेटिस भी अच्छी होती रहे हैं यह चार ओप्शन होगें यहां पर तो क्योंसे ने आपका पहले इंदीम पर लेते पिर इंग्लिस में देख लेंगे ठीक है ग्रेप्स चक्र में भाग लेने वाले बहुत सारे एंजाइम किस हस्तान पर रहते हैं मॉस्ट एंजाइम इंट्रोंड्यमें लेट्र doen इन इनर मेंट्रोंड्यमें 살 मेंब्रट याल प्र प्लाजम मेंब्रेन जिससको बोलते हैं बताए लेने वाले सारे एंजयम किस स्थान पर रहते हैं और ही हाड़ कुछन आपके लिए आप बोलड़े तरहां सर इजी कुछन ने हाड़ कुछन भी दो तो यह रोड़ कुछन भी आगए माइट्रो कॉंड्रिया यानि कि माइट्रो कॉंड्रिया मैट्रिक्स इसका राइट ओशन हो जाएगा पास्ट ठीक है तो इसमें क्या होता है ग्रेब सेक्ट में भाग लिने वाले बहुत सारे एंजाइम इस अस्तान पर होते हैं माइट्रो कॉंड्रिया मैट्रिक्स में आप इसका इसक्रीन्स दे सकते हो कोई दिक्रत वाली बाद नहीं है चलते हैं next कि नेक्स्ट कुस्टन है इस पाइनस का बुरुण होता है इंब्रियो और पाइनस इस हैपलोइड डेपलोइड या फिर मल्टी प्लॉइड वन ओप्शन आपको स्लेट कर लेना है पाइनेस का बुरून होता है किसमे होता है ऐसे कुछन बनेंगे हैं आपके देखना बहुत सारे एजी तुमने करवा दे और आपको आप भी गयोंगे एजी एजाए तब भी कोई दिक्क्त वाली बात नहीं है हराड भी एजाए तो अग्जाम को फाइट करना है बस आई होप आपने सेट कर लिया होगा इसका रायटों से नहीं हो जाएगा हमारा है ठीक है पाइनेस का बुरून होता है वह है प्रकार का होता है चलते है ने इस कुछन के और पोड़ा सा इसको लार्जिस्ट कर लेते कोई दिक्कत वाली बा यह तो बोल देना वहीं टेंकर के वर्गिकरण में जिवानों को कौन सा स्थान दिया गया है वहीं टेंकर के वर्गिकरण में जिवानों को कौन सा स्थान दिया गया है मोस्ट इपोटेंड वेर आज प्लेस और विक्टेरिया इन दे क्लासिपकेशन और वहीं टेंकर बहुत अच्छानी की जिवानों कौन से व्रग में आते हैं क्या प्रोटिस्टम आते हैं क्या मोनेरा माते हैं क्या पादम में आएंगे क्या कवक में बताई बहुत ही जी कुछने अगर आपने 11th NCRT पढ़ी होगी तो इसको तो आप सही करोगे 100% सही करोगे और बहुत सही आ सब्सक्राइट के इसुतमर में अदे ले सकतेट 151 प्रोटिस्टम में ध्याएं तो और चीज़ा जाएगी सा अफिस से कवक में आ जाएगे और फिर प्रोटिट लोगा प्रोटिस्टम टीम अ को नári घा प्रोटिस्टेइटंध्व में प्लाजम अंधिया डाया इतम सोगे यह साथ चीज़ आ जाएगी नाइस्ट ये बहुत अच्छे कुसने आज गे अगला कुसने रोटी के लिए उपयोग किया जाने वाला ग्यों का वेगनिक नाम बताईए रोटी के लिए यह जोता है ग्यों तो ठीक है तो उसका वेगनिक नाम बता दो गाइच वाट इस दा सा सब्सक्राइब कर लिया जल्दी जल्दी ताकि बहुत सारी क्यूशन आपको करवा सके हम तो इसका राइट उसुन हो जाएगा हमारा ट्रीकम स्ट वाँ ठीक है यह होता है उसका वेगनिक नाम ग्यों का ठीक है तो इसी पर तोड़ा सा आलू का भी रिख लेना तोड़ा सा मेटर का भी रेकले ना ताकि आपको कोई दिक्र ना हो नेश्ट कुशन आपका तोड़ा सा इसका वन आपन यहां पर एड़ है नेश्ट क्यूशन आपका दे स्मालेश्ट प्लॉवर इन दे वाड़ीज वीश्प का सब से चोटा पूस्प कोन सा है लॉटस कमल वुल्फिय वीश्प का सब से चोटा पूस्प बता दो गाइस जनरल नूलेश्ट का कुशन आगया और वन आपने स्रेट पर कर लिया होगा ठीक है सो सिंपल इसका राइट को अप्शन हो जाएगा हमारा उप्योक्त में से कोही नहीं अगर फिर उप्योक्त में से कोई नहीं है तो फि कमेंड में वीश्प का सबसे चोटा पूस्प कोन साथ है ठीक है चलते नेक्ष्ट अगर पिर आपको नहीं आता है फिर इसका अंसर में बताऊंगा ठीक है ना बड़ते को का रुपांत्रित होता है फ्लावर का बड़स यान की कलियां का मोडिफाई रूट यान की जड़ का रुपांत्रन या फिर उप्यूक्त में से कोई नहीं नौन ऑपड़ाव गाईज ऐसे कुछन अपसर पूछ ले जाते जिसे आप अध्रा का पूचा है ना आपसे आलू का में सबके और नौन होगा है माँचा आपके साथ है ब्लंट होगा थिकKeep तो चलिए इसका राय टोसन हो जाएगा उप्योगत में से कोई नहीं ठीक है ना ही पुस्प का है ना ही कलिया का है ना ही रुपांतर जड़ का है आई होग की तने का स्टेम का होगा ठीक है तो इसी प्रकार अर्वी हो गए आपके अलू हो गए इनका पताब को रखना है जिसके उपर अलग से वीडियो हो जाएगा को किसका रुपांतर कौन है ठीक है क्योंकि बहुत सारे चीज़े उनका हम ब्रीवली डिसकस कर लेंगे अलग से टोपी लेके ताकि सारे आपको एक जिगा याद हो जाए ठीक है ना टी सीए साइकल या फिर हेच एओं इसलेट पाथवे या फिर पेटोंस पास्पेट पाथवे कि सीपोर चक्कर यानि कि जो सीपोर साइकल होती है न क्या बोल सकते इसको आप और किस नाम से वो नाम से पुकार सकते हो आल सो क्लॉइज वन ओप्शन स्लिक करना है आपको कर लिoster सो गयज इसका रायर टैसलेट हो जाहेगा है पात भी ठीक है इसका रायट ऊपशन हो जाए ऑप्सें टीक है और गयज आप जो你要 चूज कर रहे हो और उसके बाद जो मैं इसका राय टॉप्सन बता रहा हूं ना दोनों को कंपेर करके आपको बताना है कि आपके कितने गल्द गए और कितने सही गए ताकि आप खुद का एनलेसिस कर सको क्योंकि लोगडान में आपका कोचिंग तो जायर नहीं रहे होंगे ठीक है तो यही आपके में चाता हूं कि आपका इतनी त्यारी हो कि आपको कोचिंग को जुरती ना पड़े ठीक है देखो सभी इस्टुडेंट किसने किसी कोई मिडिल क्लास से बिलोंग करते को इसे भी लोग लेवल से बिलोंग करते जो अपरोड नहीं कर सकते कोचिंग को मैंने सुचा क्यों ना उनको प्रियो पोस्ट वीडियो बना बना कि उनको सिखाया जाए नेक्स्ट याप और आपको सपोर्ट भी बहुत सारा देखने को मिल रहे है लाइक आरे अच्छे का से सस्क्राइब और आरे बस वीडियो को सेर कर दिया अग्रों जिसकी इनको जुरतते बस और तो कुछ नहीं अच्छे यह आपसे ठीक है ना और मिरोक पता है यह सब आप कर रहे है ताक कि हमारे सब्सक्राइब कंप्लीट हो जाने पूरे तो लाइ ग्रीन पिगमेंट इस पाउंड हिन जैन्तोपाइट कलोरोफाइट फ्योफाइट रोडोफाइट बता दो गए जिसका रायट ओप्षन पटापड से चूज कर लो ताकि हम जितना हो सके कम टाइम में अधिक मल्टीपल चूज कर सके ठीक है कर लिया होगा आपने इंट्लिज आपको बोड़े तरह सर थोड़ा हाड इस लेवल के कुछन होने चीए और इजी पहना चाहिए तो क्यूंकि आप हाड पढ़ते परते इजी कुछन को बूल जाते हूं मेरे पता है मेरे पता हैं इंट्रस कैसे क्रेक होता है इस रोपर्तम सन्सलेशित कार्वनिक रसाइन है इस रोपर्तम सन्सलेशित कार्वनिक रसाइन है प्रिट सिंथेटिकली पेर पेर ओर्वनिक कंपाउंड वाच ग्लुकोष मिथेन बेंजीन यूरिया इस रोपर्तम सन्सलेशित कार्वनिक रसाइन ओर्वनिक रसाइन ओर्वनिक रसाइन ओर्वनिक बताना है कि ओर्वनिक प्रवाइब लिया होगा इसका राय टो थोना जाएगा यूरिया ठीक है यादर आजएगा यूरिया से पहले सिंटेशिट किया गया था नाइस्ट कुछन है कि बहुत अच्छे क्यूशन है आज यह से क्यूशन तो रिपेटीब हो सकते हैं थोड़ा सा एड़ेस्ट कर लेते हैं बहुत सार तो इनमें से देखने मिल जाएंगे आपको पादबो का कौन सा भाग एस ओटू परदूसक से परवाइविद होता है विच पार्ट ओप देप्लांट इफेक्ट डियो टू अच्छोटू पॉलुशन च्छेँ पार्फ फ्लस्ट मायटरो ओंडिया वाइवि लायसास ओम आदबोका कौन ऊसा भाग एको परदूसक से परवाइविद होता ऊसद्दू सके ना उससे परवाइविद होता है कौन होता है पता नहीं है तो पता कर लेना वैसे वन उप्सन स्लेट कर लो कोई सा भी गलती सही बट स्लेट कर लो ताकि तोड़ा सापको तुक्क लगाने भी तो अना चाहिए ना नेगटिव मार्किक नहीं होती है वहाँ पर देशा है करना पड़ता है ठीक है अन्दाजे से और वह भी बहुत सही चला जाता है कर लिया होगा आपने वन उप्सन स्लेट सो सिंप्लिस का राइट उप्सन हो जाएगा कलोरोपलास्ट ठीक है यानि कि एस ओ टू पर दूशरक से कलोरोपलास्ट प्रभावित होता है एफेक्ट होता है ओके चालता है M- tempt नेक्ट गुजिन क्यों है बट कोशिस कीजिए सो सिंपल कर लिया होगा वन उप्शन स्लेट आपने इसका राइट उसन हो जाएगा 26 अपरेल 1996 ठीक है नाइस्ट कुछन बहुत अच्छे कुछन आ रहे गाईज निमन में से कौन सा सेवा लोग का एक समू है कौन सा सेवा लोग का एक समू है बताइए तो आपके सामने चार ओप्शन देवे कारा फॉकस पॉलिस फोनिया सेगिंटे वॉल्वक्स एस्पाइग ग्योरा और क्लेमेडोमनास नेक्स्टे फॉरिफाइरा अक्टो पेरस इलोत्रिक्स नेक्स्टे सार गोसम लेमिनोरिया और ग्रेसी लेरिया निमन में से कौन सा सेवा लोग का एक समू है तो आपको सही चूज करना है यह समू सही होना चाहिए यानि कि तिनों में ठीक ठीक होना चाहिए यानि कि समू होना चाहिए यह आप समझगे होंगे तो वन उप्शन कर लो इलेवंध का एक्यूसन एंज से आट हीगा आई होप आपने कर लिया होगा इसका राइट उप्शन जोगा ना वह जाएगा हमारा वह लग्ववक्स एस्पाइगहःउ और क्लैमाइड दोमोनास ठीक है अपर इमानदारचीं बता तो किसा को सही था ऑप्शन स ह Elder बहुत बहुत दनिवाद दिना चाह MU जिसका ऑपर्सन सारे वीडियो के लिलिस्टे हैं सामने उपनी हो जाएगी जो भी वीडियो आपने मिस्कर कर दिया ओकर आपैसे दिन कही पर काम पढ़ पर ऑप के तो उनको देख सकते हैं ने विदिम cm बताया था और आपको समयधारों इंटिलिजन्ट इस्टुडेंटों चलते आगए ऐसे कुछन मायक्रोबाइल इंसेक्टाइसाइड पॉपुलर ठीक है देखो हिंदी में तोड़ा सा आपको समझे नहीं आराओगा तो कोई दिक्कत नहीं पेपर में आपके इंग्लिस भी दी जाएगे तो वहां साब पेपर में इंग्लिस का सारा ले सकते हो और इंग्लिस की बासा मानने है ठीक है हिंदी में कोई मिस्टिक रहते है ना तो यह बासा मान रहें इंग्लिस वाली तो पॉपुलर माइक्रोबाइल इंसेक्टासाइड आपको बताना है कैंडिडा इस्ट बेसिलस त्रेंजिस और यहां पर दिया हुआ है इस्टेफाइलों को कस और यह बताए पॉप पॉपुलर माइक्रोबाइल इंसेक्ट सिसाइड है नेक्स्ट कुशन है कि अमली वर्षा का कारण क्या है कोज बताने आपको एस एसे ट्रेंड आर पॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉ कारण एसे ड्राइन होती है आपने देखा होगा और बहुत ही हमफुल होती है जो वाटर के जो हमारे जीव जनतों है उनके लिए तो इसका कारण क्या है वन ओप्सन आपने चूज कर लिया होगा इन चारों में से इतना टाइम नहीं लगना चाहिए गाईज आपको क्योंकि लिए वन ओप्सन स्लेट कर लिया करो क्योंकि एक्जाम में भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा अब आपने कर लिया होगा इसका रायटो सुन हो जाएगा सो टू और अडू टू का परदूशक अगर आपको पता नहीं था तो जाद कर लेना लिख लेना ताकि आपको लाओ झाय कि एक बार इंट्रास में सेलेक्ष्ण हो जाए है को लेज्ट में तो भाद में प contributes नहीं आईगी कॉलेज में किसी प्रकार से इंट्री मालों आप तो कि य्मालो को कुसाल इदर है आपको बताओं में अभी आप यहाँ हो आपको यहाँ हो आपको इस नहीं हो जाना है यानगि कॉलेज़ेसे समें जहां पर चार सल आपको बिताने है ठीक है आपके सामने बटे एक दिवार है जिसका नाम है इंट्रास एक जाम तो इसको तोड़ के आपको multiple choice question से आप तोड़ सकते हो क्योंकि question यह पूछे जाएंगे जिससे interest crack हो गया यह interest दिवार है वो तोड़ के इसको यहां आ सकता है यहां पर चार साल तक कुसाली कुसाली है और बाद में कुसाली अगर आप government को ऐसे करते हो तो ठीक है वो गया next यह आपगा पादब जगत में सबसे बड़ा बिजांट किसका होता है in plant kingdom largest all is caucas atom psychos pinus सबसे बड़ा बिजांट कर लिया होगा one option आपने से लेक्ट मैं रुख बता intelligent हो आप इसका right option हो जाएगा हमारा psychos ठीक है psychos में सबसे बड़ा बिजांट हो दाहे ओके next question है बहुत अच्छे question है guys most important question है और मैं तो कहता हूँ कि दो बार देख ले न वीडियो को अगर एक बार में समझनी है ना दो बार देख लो तीन बार में तो आपको खुद याज हो जाएगा गसारा गसारा ठीक है और पूरा दिन है आपके पास तो देख लिया करो यह head bone का यूज किया को लेकिन ताकि आपको आपके आसपास के वाज ना आए ठीक है पूरी वाज आपके mind में आपके brain में श्टोरो इंट्रस्ट तक प्याद रख लो आप तो बस नेश्ट क्विशनी की राइभ लोज बाइपास पिट कार्वॉक लेज एंजाम अभी करी आपको उत्प्रेशन करता है अपहत अच्छे राइभ लोज ना एंजाम अभी करी आपके वाज़ देख करता है औक्सेलो एसितिक एसिड और एसे टाइल को एंजाइन के मददे सी ओटू तता राइबुलोंज वन फाइप बाइपौसपेट के मददे नेक्स्ट ओप्शन है राइबुलोंज बाइपासपेट और ठाइको ग्लिशीड के मददे बहुत चेचा क्योंगे तो आपको one option select करने ना है यह हमारा तीन हो गया छोगता है पीजी ए तता डाय हाइड्रोक्सी एसिटोन पास्पेट के मद्दे अगर गाइज आपको थोड़ी दिक्कतोरी पढ़ने में तो वीडियो को पोच करके पढ़ सकते हो और इसका one option select कर लेते हो ठीक है तो कर लिया हो आपको अपने select इसका right option हो जाएगा आपका co2 तता राइबुलोज 15 by passport के मद्दे इसका right option हो जाएगा correct option हो जाएगा next चलते हैं बहुत मज़ितार क्योशन है और बहुत इंट्रेस्टिंग है और बहुत ही अच्छे आपके लिए रहेंगे यह फंकतार बीज निमन में से कि इसने 11 दच्चे से पढ़ी हो तो इसका answer देदेगा एक सेगिंड में इसका right option हो जाएगा one option आपने कर लिया उसलेट इसका right option हो जाएगा इस पेकर क्रेक्टोव्शन हो जाएगा को अनवां चिक पुण्रगतर होता है containing us सब्सक्राइब कर लिया होगा इतना टाइम आप नहीं लगा सकते क्योंकि आप समधार नेक्स्ट इसका जो आंसर हो जाएगा हमारा सब्सक्राइब कर लिया हो जाएगा नेक्स्ट कुछन आपका वह कौन सी गेस है जिसे हरित प्रभाव गेस कहा जाता है गेस विजकनो अस ग्रिन हाउस गेसार सीओ टू ओ टू और टू एनस त्री कल्रोफ्लूर कार्बन सीओ टू एनस त्री नोटू चारू अपके सामने उसका राइटोसन हो जाएगा अमारा क्योंकि एक क्यूसन में कर चुपके थे तो एजी क्यूसन कैसे आड़ बन जाता है देख लो यहां पर सी कल्रोफ्लूर कार्बन सीओ टू एज़एगा तो इसका डिसकस कर गया था तो इसका राइटोसन में पता ह अलमुट सबको आगया होगा तो यह सारी चीजे मारी क्या है HRITS प्रबाव इस ठीक है चलते आगे क्यों? Next क्यूसन आबगा परकास संस्लेशन में परकास अभिक्र्या कहाँ संपन होती है इन पोटो सिंटेसिस लाइट रेक्शन अकर इन थेले कॉइट, फ्रेट चैन, स्ट्रोमा, अल अब दोज, उप्योक सभी, आल अब दोज, प्रकास अंसलेशन में, प्रकास ये अभिक्रिया कहां संपन होती है, वन उप्सन आपने चूच कर लिया होगा, इसका क्रेक्टोस न हो जाएगा, थेले कॉइट, ठीक है, थेले कॉइट, इसका रायेक्टोस न हो जाएगा, थेले कॉइट में, प्रकास अंसलेशन में, प्रकास ये अभिक्रिया संपन होती है, नाइस्ट कुछन आपका रजजद तंतु क्रांती की से संबन दिते सिल्वर फाइबर रिवलेशन इन रिलेटेड विट फ्रूड कंट्रोल पिस प्रोडक्शन या फिर कॉटन प्रोडक्शन या फिर मिल्क प्रोडक्शन आज़ पास से कोई म्यूजिकल सिस्टम की वाज आ सकते हैं तो उसने आस पास कोई प्रोग्राम होगा तो आपको प्लकुल उस पर द्यान नहीं देना आपको तो और में जो बोर्ण उस पर फोकस करना है ठीक है इनका तो काम ही है यह कुछ ना कुछ होता रहता है रोजना ठीक है आपको तबना फ्यूचर शिकोर रखना है बेटर बनाना है ठीक है ना और रोजना देख लिए अगर दो से तीन बार वीडियो ताकि आपको याद हो गाइज टब भी करना जोरू है क्योंकि ऐसे कुछन ही आपसे पूछी जाते है अपसर ज्यादा तर इसी टाइप के तो रज्जत जो तंतुकरांती किसे संबन देते बार नियंत्रक से मचली उत्पादन से कपास उपत उत्पादन से दुख दूत पादन से रज्जत प्रोडक्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा कपास उत्पादन कॉट्टन प्रोडक्शन प्रोडक्शन राइट ऑप्शन इस नाइस्ट कुछन और जिसका अभी भी गलते जाता है देखने के बाद भी तो लिंक में डिस्क्रिशन में देदूंगा विटामिन वाड़ा वीडियो देख लेना कि उसन तो बनेंगा बनेंगा एक से दो विटामिन से रेटेड़ आइडेंटिपाई केमिकल नेम और विटामिन ए ए एसकोर् आपको जल्दी चूज करने की वहाँ पर टिक आपको जल्दी लगाना है कि कर लिया होगा आइडेंटिफाई आपने केमिकल नेम विटामिन ए का विटामिन ए का विटामिन ए का सो इसका राइट उसन हो जाएगा टॉक ओफे रॉल ठीक है और इसके उपर मैंने वीडियो अगर विटामिन नेम देखा है न तो डिस्क्रिशन देदूगा उस वीडियो को देख लेना जिन्होंने देख लिया अगर फिर भी गलत गया यानि कि आपना याद नहीं हुआ तो देख लेना लिक में नीचे डिस्क्रिशन में अटेज कर दूँगा ठीक है ना तो यह वि इस विटामिन प्लाउट अंटिबाइयोटिक या प्रेट्रण सब्स्टांस क्या है राईबुफ冷 recycle a nimmt को इसका और क्रेक्ट्रो शॉन हो जाएगा आपका विटामिन राइबो फ्लेविन क्या है विटामिन ठीक है क्योंकि आपको पताओगा विटामिन से रेटेड क्यूसन बहुत सारे बनते हैं तो देख लेना वीडियो लिंक नीजे डिस्क्रेशन में देदूंगा अगर नहीं देखाए तो नेक्स्ट है आपका बहुत अच्छा क्यूसन है अगार अगार निमन में से किस से प्राप्त होती है अगार अगार इस प्रोड्यूस बाई विच ऑफ दे फ्लोविंग जायर गेडिना से जिलेटिनियम ग्रेसल एरिया उप्योक्त में से कोई नहीं यह आपको बताना है तो व देना टाइम वेश्ट के ऑप्सण चूज कर लेना है तो कर लिया और आपने और अपशन चूज उच है इसका राये टोसन विवीडियाज जैगा जैले डीम से ठीक है एगर ऑघर जैले डिम से प्राप्ट होता है अ पता नहीं है तो यह आपको बता होना चाही वीडियो द भारत के पच्चमी गहाट पर मुक्यत कौन से प्रकार के वन पाए जाते हैं दे टाइप और पॉरेश्ट मैंली फाउंड इन वेस्टन कॉस्ट ऑप इंडिया इस सब ट्रॉपिकल बिसिटिस यानिकी उसन कटिबंदे परणपाती ट्रॉपिकली मॉइस्ट डेसिडस यानिकी उसम कटिबंदे नम परणपाती ट्रॉपिकल डेसिडस यानि उसको कटिबंदे ओगया आमारा या फिर एवरेग्रिन पोरेश्ट सदा बार्वन बारत के भच्चमी गांट पर इंडिया का नकषा तो पता है सबको कुछ इस प्रकाबा के इम्मेजनेसन कर सकते हो आख एक है रफ ग्राप तो यह तोमरा उत्तर होता पर भच्छी मी गांट से क्या तात्वरे भी आपको पता होना चीए नेक्स्ट है सदा बार वन पाए जाते हैं ठीक न अगला क्यूसन है है एक सोज सरक्रा के एक अनू को बनाने के लिए कितनी संक्या में केल्विन चकर लगेंगे हाउ मैंने ट्रन ओप केल्विन साइकल केल्विन साइकल प्रोड्यूज वन मॉलिक्यूल ओप हेक्ज़ॉन टू सिक्स फॉर एट वन ओप्सन स्लेक नाओ आई होप आपने उन उन उसन चूज कर लिया हुआ इसका राइट उसन हो जाएगा शिक्स छे हेक्जोन सरक्रा के एक उनुको बनाने के लिए कितनी संक्या में केल्विन चकर लगेंगे शिक्स छे चकर लगेंगे नेक्स्ट कुसने आप गा बहुत अच्छे कुशन है गाईज निमन में से किसे कोशिका की आत्म हत्या की थेली बौलते विच ओब दफ लौविंग इस कॉड़ सुसाइडल वैग ऑफ दशेल मौस्ट इपोर्टेंट कुशन और सबका ये राइट जहना चाहिए क्योंकि आप बच्पन से पढ़ते आ लाइसोसॉम राइबोसॉम न्यूकलोसॉम गॉलजी काई किसको बोलेंगा आप सुसाइडल वैग और आप एक बार जो पढ़ लिए तो नगाज हो मिसला लाइफ टाइम काम आजए क्यों साइंस सी जैसी है देखो साइंस का ग्यान कभी बेकार नहीं जाता साइंस का जो ग अब चीज एजी साइंस की वज़े से हो पारी है ठीक है ना आई होप आपने उन और आप्शन चोज कर लिया ओगा गाईज तो सिंपल इसका राइट हो सुना हो जाएगा लाइसोसॉम लाइसोसॉम को सुसाइडल बेक आप बोल सकते हो ठीक है गाईज आपको इंगलिस के बोड़ेता है तो इंगलिस के ना हमारा जो जेक के लोन जॉब चैनल ने जेक के लोन जॉब वहां पर भी अपलोड कर दूँगा इंगलिस का तो वहां से भी देख लेना ठीक है अगर जिसको पता नहीं हमारा जेक लोन जॉब चैनल लिंक नीज़े डिस्क्रेश्म में दे सब्सक्राइब कर दोगा वीडियो क्योंकि वहां पर फॉम की जानकर देता रहता हूं तो आपको मिल जाएगे यह एक हुआ के उसकों जाके फोलो करने न जो नहीं है और जिनकों पंठाए दिखकति नहीं हें उनकों मिलृ रहा होगा क्यृत बताब कोशिका में केंद्रक उन इन पसे götा है किस पादब कोशिका में केंद्रक अनुपसित होता है most important question nucleus is absent in which plant cell nucleus is absent in which plant cell xylem phrenchyma phloem phrenchyma या फिर slab tube cell या फिर communion cell यानकि सहचर कोशिका बहुत अच्छे कुशन है किस पादब कोशिका में केंद्रक अनुपसित होता है तो यह कोशिका कर यहां पर नाम देगे आपको बता नहीं यह सब पादब को सिका है तो आई होप आपने वन उप्सन चूच कर लिया होगा गाईज चेक नाओ इसका रायटोसन हो जाएगा चलनी नली का ठीक है यानि कि स्लाइव ट्यूपसेल इसका रायटोसन हो जाएगा नेक्स्ट है मैं निटो निवन में से किसका संचित बोजने मैं निटो मैं निटो इस टोरेज पूड ओप ग्रेसिल एरिया पेरिफायरा फ्यूकस उप्योंकिन से कोई नहीं बहुत तचा क्योंसे ने और आपको वन उप्सन चूच कर लिया होगा विसे आपने इंटलिजेंट जो हो आप क्योंकि जीक के सब्सक्राइबर हो आप सो इसका राय टो सुन हो जाएगा गाईज फ्यूकस ठीक है मैं इंटोस नेमने से किसका संचित बोजने और अगर आपको नहीं आए ना कोई दिखन नहीं क्योंकि हमारा पहला वीडियो इंगलिस इंदी मीडियम का और हाड कुशन का तो कोई दिख सबस्क्राइब में आता है एएरपोन सबके पास है मोबाइल आजकल सबके पास है और इसका सुदू प्योख रोगे तो सब देखो आगे जाओगे डियूख नहीं करना है और आपको समदार हो साइंस के सूड़ेंट हो दो तो इसका सुदू के उखरो हैड़पोन के उईज तो आप अपनी इमानदर से कमेट में बता देना किस के कितने सहीत सही थे कितने गलत्य गति से कितने क्उचान आपके सही गए 20 गए हो 5 गए हो किस के पंदृऽा सही गए चाही है और जिनके कुछ जैसे कि 25 क्उचान क्रेट गए तो कोई दिक्क्त ने एक बार भी देख लिया लेकिन जिसके बीस पंद्राइस एक तो दो से तीन बार आपको वीडियो देखना है ताकि सब कुछ आपको याद हो जाए ठीक है और मैंने आपको बताए दिया हमारा जो जेकलों जॉब चैनल सब को पता है जेकलों जॉब उसका वहाँ प्रप्याव को इंग्लिस और हिंदी मेडिय में मल्टिपल चोईस क्यूशन मिलना स्थार्ट हो जाएंगे दो चैनलों से इंग्लिस और हिंदी में कितना बड़ा मजा है ठीक है ना ताकि क्योंकि आपके एक्जाम बहुत जलत आने वाले तो इसलिए थोड़ है तो उसका भी लिंग नीचे डिस्क्रिशन में दिया वाए और हमारा जो जेकलों जोब चलने उसका भी नीचे डिस्क्रिशन में दिया वहाँ से अपनी जो कम्याहें उसको पूरा केजिए ओके धन्यवाद